खबर कोटा जिले से है, जहां कोटा बूंदी से भाजपा प्रत्याशी ओम बिरला मंगलवार को पीपलदा विधानसभा क्षेत्र के दौरे पर रहे। इसी बीच ओम बिरला ने इटावा नगर में काफी बड़ा रोड शो भी किया, जिसमें जगह जगह लोगों ने उन पर पुष्प वर्षा कर स्वागत किया। इस दौरान बाईपास पर बिरला ने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि कांग्रेस हार के डर से धर्म का सहारा ले रही है। इसके आगे उन्होंने कहा कि देश को विकसित और समर्थन बनाने के लिए नरेंद्र मोदी को तीसरी बार भारत का प्रधानमंत्री बनाना होगा। वहीं इस मौके पर उनके साथ पूर्व मंत्री रामगोपाल बैरवा, पूर्व विधायक प्रभुलाल वर्मा समेत अन्य नेता भी मौजूद रहे। कोटा से तेजपाल बग्गा की रिपोर्ट।
लोगों को बताओ कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बनाना चाहते हैं, राहुल गांधी के, तो लोग कहेंगे किसको बनाना चाहते हैं? अब कांग्रेस हार के मारे धर्म का सहारा ले रही है, धर्म के आधार पर चुनाव लड़ना चाहती है। कांग्रेस के प्रत्याशी कोटा का घंटाघर है ना, घंटाघर, घंटाघर देखा है कोटा का, वहां पर जाकर कहते हैं गारंटी लेता है कौन? गुड्डू मियां। गुड्डू मियां कहता है कि भैया पहले इन्हीं लोगों ने हराया था, आप उनको जिताओ, गुड्डू मियां की गारंटी है। ये हमारी जमात की बात यहाँ घंटाघर से दिल्ली तक पहुंचाने की बात करते हैं और दिल्ली तक हमारी बात पहुंचाएंगे। कांग्रेस के प्रत्याशी क्या कहते हैं? गुड्डू मियां ने जमानत दे दी ना, वीडियो देखना, जाओ चुपचाप वोटिंग करो, बिना नियोजित तरीके से वोटिंग करो, सौ प्रतिशत वोटिंग करो, ताकि मैं जो गुड्डू मियां ने जमानत दी है जमात की बात दिल्ली तक पहुंचाऊंगा। ये गुड्डू की जिम्मेदारी है तो मेरी भी जिम्मेदारी है।